हेलो दोस्तों, नमस्कार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते बहुत अच्छे होंगे। चलिए आज हम बात करेंगे गैस की एक बहुत ही महत्वपूर्ण दवाई। एसिडिटी क्यों होती है, गैस क्यों होती है, पहले चलिए जानते हैं होने का कारण क्या सब हो सकती है। गैस आखिर बनता क्या है? गैस बनने का बहुत सारा कारण है। आप जो खाना खा रहे हैं, खाना ठीक से नहीं पच रहा है, उस वजह से हो रही है। आपकी आंत की जो मोमेंट है वो ठीक से नहीं हो रही है, कब्जियत रह रही है, प्रॉपर रूप से आपका डेली जो है आंत की सफाई नहीं हो रही है, उस वजह से हो सकता है। आप पानी पानी की मात्रा बहुत कम ले रहे हैं, तीन से चार लीटर आपको लेना चाहिए रेगुलर पानी, वो नहीं ले रहे हैं, उस वजह से हो सकता है। आप जो खाने में खाना का जो सेवन कर रहे हैं उसमें ज़्यादा मसाले वाली चीज़, ज़्यादा मैदा वाली चीज़, तेल मसाला घी वाली चीज़, गरिष्ठ चीज़ ज़्यादा ले रहे हैं, उस वजह से आपको कब्जियत होने की चांसेज रहती है, वो गैस का फॉर्मेशन करता है। आप यदि टाइमली आपका खाना पीना का जो रूटीनली है वो सही नहीं है, उस वजह से गैस ज़्यादा बनने की चांसेज, आप ज़्यादा खाली पेट रह रहे हैं उस वजह से हो सकती है। आप तो खाना खा रहे हैं और खाना एक बार में ज़्यादा ले रहे हैं, आपका जो एक बार में ज़्यादा लेने की वजह से आपको ठीक से पचता नहीं है, उस वजह से होने का चांसेज रहता है। खाना खा रहे हैं, खाना खाने के बाद यदि प्रॉपर रूप से एक्सरसाइज नहीं कर रहे हैं, आपका फिजिकल वर्क नहीं हो रहा है, उस वजह से हो सकता है। आपको बहुत ऐसी कंडीशन है जैसे फाइबरस चीज़, जैसे जूसी चीज़, फाइबरस चीज़, ग्रीन वेजिटेबल का सेवन कम कर रहे हैं, उस वजह से आपको कब्जियत होने की चांस रहती है। कुछ ऐसी दवाई हैं जो आपको कब्जियत पैदा करती है, उस वजह से गैस होने की दिक्कत आ सकती है। अब हम जानते हैं पेशेंट आएगा एसिडिटी का तो क्या बताएगा। तो पेशेंट आएगा तो आपको बताएगा क्या, मुझे सर में दर्द होती है, मन में मन चिड़चिड़ा रहता है, मन उल्टी जैसे करती है, पेट में दर्द होती है, पेट फुला देती है, पेट में बहुत तेज़ दर्द होती है, कब्जियत होती रहती है, कभी मोटा पैखाना होता है, कभी पतला पोटी होती है, है ना। ये कुछ कंडीशन आती है आपको जब ये एसिडिटी की समस्या आएगी, गैस की समस्या आएगी। और जो आज हम बात करने वाली हैं एक ऐसी अनोखी दवाई जो पेशेंट को खास करके जब कंडीशन आती है आंत उलझ जाए, आंत फंस गया, एक दूसरे पर चढ़ गया है, और खास करके जब डॉक्टर बोल देते हैं आपको ऑपरेशन करना पड़ेगा, आपकी गैस की निकास नहीं हो रही है, ऊपर नीचे से जब गैस पास नहीं होगी, बहुत तेज पेट फुलाते जा रहा है कंटिन्यू, हवा पास नहीं हो रही है, ना तो डकार आ रही है ना तो नीचे से निकल रही है, उस कंडीशन के लिए हम एक बहुत ही बेहतरीन दवाई आपके होम्योपैथ से लेकर आए हैं। चलिए हम जानते हैं। इसी तरह की नई नई जानकारी देखने के लिए यदि आप मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हम इसी तरह की जानकारी लेके आते हैं, हर तरह की जानकारी आप तक पहुंच सके। चलिए हम आगे बात करते हैं ऐसी कौन सी दवा है, ऐसी कौन सी दवा है जो आपको कंडीशन लेकर आएगा पेशेंट का कि मुझे गैस तो बन रही है, गैस में जो होता है गैस ऊपर से निकलना, डकार के रूप में निकलना या फिर गैस गैस नीचे से पास होना, वो कंडीशन नहीं हो करके उनका पेट कंटिन्यू फूलते जा रहा है, गैस निकलना ही बंद हो गया, आंत उलझ गई है, लगेगा कि पेट फट जाएगा। अब ऐसी स्थिति में हम क्या करेंगे, कौन सी ऐसी दवा लें जो आपको पेट फटने से और गैस जो ऊपर नीचे से रिलीज नहीं हो रही है, लग रही है कि आंत उलझ गई है, आंत में कहीं मरोड़न टाइप का हो रहा है और उस वजह से बहुत तेज़ दर्द होगी, पेशेंट बेचैन रहेगा। इस कंडीशन के लिए एक बहुत ही बेहतरीन दवाई आपके होम्योपैथ में है जिसका नाम है रेफेनस। रेफेनस का 30 पावर दो दो बूंद तीन बार तीन से चार खुराक लेते हैं आपको किसी भी तरह की आंत की उलझन, गैस, पेट कंटिन्यू फुला रहा है, ऊपर नीचे से पास नहीं हो रही है गैस, उस कंडीशन को बहुत हद तक ठीक कर देगा। और इसके बाद कुछ ऐसी कंडीशन होती है जो कि थोड़ा सा बचा रह गया है, तो एक बायो कॉम्बिनेशन आती है जो आप लीजिएगा नाइट्रम फॉस। नाइट्रम फॉस का सिक्स एक्स पावर में पाँच पाँच टेबलेट तीन बार गुनगुना पानी के साथ, ये आपको क्या करेगा, गैस को अंदर जो फॉर्मेशन हो गई है उसको डिजॉल्व करेगा, गैस को पास करेगा और इमीडिएट ऊपर से या नीचे से गैस रिलीज करने में मदद करता है। इसी तरह की नई नई जानकारी हम लेकर आते हैं। यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।